Welcome to Ashvini's food corner. आज हम बनाने वाले हैं सूजी की बहुत ही आसान और टेस्टी रेसिपी, जिसे हम लंच बॉक्स के साथ साथ बच्चों के टिफ़िन में भी आराम से दे सकते हैं। आज हम यहाँ पे बनाने वाले हैं दो अलग अलग तरीके के appe. सबसे पहले हम वेजिटेबल सौटे करने के लिए गैस पर पैन चढ़ा के उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। ऑयल गर्म होते ही हम उसमें थोड़ा सा राई और जीरा ऐड कर देंगे। जैसे ही जीरा अच्छे से फूल जाएगा, हम उसमें कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम को लो रखते हुए हमें प्याज को अच्छे से एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेना है। अब हम इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। साथ ही मैं यहाँ पे एक शिमला मिर्च और गाजर को बारीक काट के ऐड कर रही हूँ। अब इन सारी वेजिटेबल्स को हल्का सा सौटे कर लेंगे आधे से एक मिनट तक। हमें इन्हें ज़्यादा पकाना नहीं है, इनका क्रंचीनेस थोड़ा रहना चाहिए, एकदम भी सॉफ्ट नहीं करना है। अब गैस की फ्लेम को बंद करके इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। हमें दो अलग तरीके के appe बनाने के लिए दो बाउल में एक एक कटोरी सूजी ऐड कर लेनी है और स्वाद अनुसार हम दोनों बाउल में नमक ऐड कर देंगे। साथ ही में इसमें हम ऐड करेंगे आधा कटोरी दही। दही और सूजी को अच्छे से मिला लेंगे। अगर दही खट्टा है तो हमें और इसमें पानी ऐड करना है। अगर आपका दही फ्रेश है तो आप फिर से दही ऐड कर सकते हो। ये टोटली आपकी पसंद के ऊपर निर्भर करता है। मैंने यहाँ पे और आधी कटोरी दही का इस्तेमाल किया है। एक बैटर तो हमारा रेडी हो गया है। अब हम एक और बैटर बना लेते हैं, जिसके लिए भी हम दही का ही इस्तेमाल करने वाले हैं। इस तरीके से दही और सूजी को मिलाते हुए हम ये बैटर रेडी कर लेंगे। हमारे दोनों बैटर एकदम रेडी है। अब हम इन्हें ढककर अच्छे से सूजी को फूलने के लिए एक से डेढ़ घंटे के लिए रेस्ट करने देंगे। जब तक हमारी सूजी आराम कर रही है, हम appe के साथ खाने के लिए चटनी बना लेते हैं। चटनी बनाने के लिए हमें चाहिए ग्रेट किया हुआ नारियल, धनिया, एक चम्मच बेसन, एक चम्मच नींबू का रस, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च। तड़के के लिए हमें चाहिए राई, जीरा और थोड़ा सा करी पत्ता। एक मिक्सी के जार में पिसा हुआ नारियल, दो हरी मिर्च। मैंने यहाँ पे तीखी वाली हरी मिर्च ली है, आप अपने हिसाब से मिर्च कम या ज़्यादा ले सकते हैं। साथ ही में हम ऐड करेंगे अदरक, लहसुन की चार पांच कलियाँ, धनिया, एक चम्मच बेसन और नींबू का रस। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे।
चटनी तो हमारी ग्राइंड होके रेडी है। अब हम इसे तड़का देने की तैयारी करते हैं। तब तक हम चटनी को एक बाउल में निकाल लेते हैं। चटनी को तड़का देने के लिए एक तड़का पैन में थोड़ा सा तेल गरम कर लेंगे। तेल गरम होते ही उसमें पहला चौक लगाएंगे करी पत्ता का और फिर हम उसमें राई और जीरा ऐड करेंगे। जीरा फूलते ही हम इस तड़के को तैयार की हुई चटनी में डाल देंगे। चम्मच से एक बार अच्छे से मिला लेंगे और फिर ये चटनी सर्व करने के लिए एकदम रेडी हो जाएगी। एक घंटा हो चुका है, एक बार सूजी को चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं सूजी अच्छे से फूली हुई है और बैटर भी काफ़ी गाढ़ा हो गया है। हमें इतना गाढ़ा बैटर नहीं चाहिए तो हम इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड करेंगे। सूजी और पानी को अच्छे से मिला लेना है। कुछ इस तरीके का बैटर हमें चाहिए। दूसरे बैटर में भी हमारी सूजी अच्छे से फूली हुई है तो इसमें भी हमें पानी ऐड करना पड़ेगा और सेम कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार कर लेना है। अब हमने जो वेजिटेबल टॉस किए हुए थे उन्हें हम एक बैटर में ऐड कर देंगे। साथ ही में हम इसमें बारीक कटा हुआ धनिया भी ऐड कर देंगे। दूसरा वाला बैटर हमें ऐसे ही रखना है। आप चाहे तो इसमें धनिया के पत्ते ऐड कर सकते हैं। दोनों बैटर में पाव चम्मच बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और फिर बैटर को अच्छे से मिला लेंगे। अब गैस पर appe patra को रखकर उसमें थोड़ा-थोड़ा तेल डालेंगे। कुछ इस तरीके से हिलाते हुए appe patra को तेल से कोट कर लेना है। तेल के गर्म होते ही एक चम्मच की सहायता से हमें इस प्रकार बैटर को appe patra में डाल लेना है। फिर ढककर इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर पका लेना है। एक मिनट बाद लीड निकाल के ये appe हम पलट देंगे। इस प्रकार सारे appe पलटकर दूसरी साइड से भी उन्हें आधे से एक मिनट तक पका लेना है। Appe रेडी है, अब हम इन्हें निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं दोनों साइड से ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। बाहर से एकदम कुरकुरे और अंदर से एकदम सॉफ्ट है ये appe. इसी प्रकार मैं सारे appe निकाल लेती हूँ। Appe patra में फिर से थोड़ा सा तेल डाल के गरम कर लेंगे और दूसरा जो प्लेन बैटर बनाया हुआ है उसके appe हम बना लेंगे। सेम प्रोसेस से बनाने हैं। जब तक ये वाले appe रेडी हो रहे हैं तब तक अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe कीजिए। वीडियोस अगर आपको पसंद आते हैं तो वीडियोस को लाइक और कमेंट कीजिए। चलिए ये वाले appe भी एक साइड से सीख चुके हैं, अब हम इन्हें पलट लेंगे। आप देख सकते हो appe बहुत अच्छे से फूले हुए हैं। Appe दोनों साइड से सीखने के बाद हम इन्हें निकाल लेंगे। हमारे दोनों तरीके के appe रेडी है। आप देख सकते हो appe काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, बहुत ही फूले फूले से बने हैं।
आप देख सकते हैं हमारे appe काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं। सूजी की ये स्टमक फिलिंग recipe आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। जल्दी से इसे सर्व करते हैं green chutany के साथ। चलिए मैं appe एंजॉय करती हूँ और आपसे फिर मिलूँगी एक नए वीडियो में। तब तक के लिए ईट हेल्दी स्टे हेल्दी।